नमस्कार आप देख रहे हैं प्रभात खबर ड्रक्स कनेक्शन में गिरफतार रिया चक्रवर्ती को 22 सितंबर तक जेल में रहना होगा सुसान सिंग राजपूत केस में फसी रिया पर गंभीर आरोप है नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो उन्हें गिरफतार कर चुका है इस वीडियो स्टोरी में बात रिया और सुसान्त केस की नहीं होगी रिया चक्रवर्ती के अतीत के बारे में बात होगी ऐसा अतीत जिससे आप अभीतक अंजान है रिया चक्रवर्ती के पुर्वज पश्चिम बंगाल के पुरूलिया जिले के रहने वाले थे पुरूलिया जिले के तून्तुरू गाउं में रिया के पुर्वज जमिनदार हुआ करते थे रिया चक्रवर्ती के दादा का नाम शिरीस चक्रवर्ती है शिरिस धनबात के कोईला खदान में मैनेजर थे तून्तुरू गाउं में चक्रवर्ती परिवार की जमिनदारी का 323 सालों का लंबा इतिहास है गाउं वाले नाम नहीं बताने की शर्थ पर कहते हैं कि रिया के पिता इंद्रजीत चक्रवर्ती और उनके बड़े भाई का बचपन यहीं गुजरा दोनों भाईयों ने यहीं अपनी शिक्छा पूरी की नौकरी लगने पर गाउं से चले गए चक्रवर्ती परिवार इस गाउं में 323 साल से दुर्गा पूजा करता आ रहा है यहां उनका खांदानी दुर्गा मंडब भी है जहां हर साल दुर्गा पूजा होती है प्राइ सातास अठास भी है जोमी अखाने जोमी दिये चोप्र पर्ती रह्याई तारुपरी इसकूल्ट होए छी यहां श्पाताल होए छे वगने ब भीडार बोरदीश्ट पोरिवार उख वाई पूज पोजा पूजा कर दुर्गा पूजा है गाव वाले बताते हैं कि तकरीबन 22-23 साल पहले पांच साल की नंधी रिया अपने पिता के साथ दुर्गा पोजा में शामिल होने तुन्तुरू गाव आई थी ये आखरी बार था जब इंदरजीत चकरवर्ती अपनी बेटी को लेकर गाव आए थी इसके बाद वो कभी नहीं आए आज चकरवर्ती खांदान के अन्यवन सच गाव वालों के साथ यहां दुर्गा पोजा की खांदानी परंपरा को निभाते हैं अदरों से वर्त तीन चेट जनरेसें न चेरेडा आचे बाएदे हैं जोदी किचु कोरेशे से टाल दाक वाथा कि अमी ओई वई फ्रमिल्टी तरंगे और वई ग्रामेस्ट तरंगे तीन चेट जनरेसें तरंगे आमी जमनों इस्कुले चात्र हो आमार बाबागो इस्कुले चात्र हो शिदल अपक्से इस्कुल्टा मौंजूर होईचे नाइन्टीन तुन्तुरू गाउं में आज भी चक्रवर्ती परिवार का दो मंजिला मकान मौजूद है अब यहां कोई नहीं रहता मकान के चारों ओर जाड जंगलोग आए हैं उधर बहुत कम ही लोग आते जाते हैं गाउं वाले या चक्रवर्ती परिवार के संबंध ही इस बारे में जादा बाद नहीं करना चाहते तून्तुरू कुछ समय पहले तक गुमनाम सा एक साधारन गाउं था जैसे पश्चिम बंगाल के और गाउं होंगे लेकिन इस हालिया मसले के बाद गाउं अचानक सुर्ख्यों में आ गया है गाउं वाले हों या चक्रवर्ती परिवार के वनसच सबका यही कहना है कि आज वहां जो भी हो रहा है इसकी उन्होंने कभी कलपना तक नहीं की थी उन्हें नहीं पता था कि उनका गाउं एक दिन ऐसी किसी वजह से अचानक चर्चा में आ जाएगा इस रिपोर्ट में फिलाल इतना ही जारखंड और बिहार समेच देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए बने रहे प्रभाद खबर के साथ धन्यवाद